हेलो नमस्ते। आज मैं आपको रेस्टोरेंट स्टाइल में कढ़ाई मशरूम मटर बनाना सिखाऊँगी। और सच में आपने अगर मेरी जैसे बनाना स्टार्ट कर दिया ना, आप रेस्टोरेंट का कभी नहीं खाएँगे। आपको करना क्या है, ये दो मीडियम साइज़ के प्याज को बहुत फाइनली चॉप करना है, बहुत छोटा छोटा काट लेना है। आप चाहें तो चॉपर में भी इसे इस तरह से कर सकते हैं, चॉप कर सकते हैं। मैंने इस तरह से छोटा छोटा प्याज काट के रख लिया। दो होल प्याज थे, कढ़ाई लीजिए, उसमें डालिए ये चॉप किया हुआ प्याज। जनरली तेल के साथ कभी भी कढ़ाई पनीर बनाते हैं तो जनरली ऐसा होता है कि जीरा नहीं डालते, लेकिन पर्सनली मुझे ज़ीरा बहुत पसंद है। अब देखिए प्याज को यहाँ तक इस स्टेज तक भूनना है। जैसे ये बहुत लाइट ब्राउन हो जाए, मसाले डाल दीजिए, सभी मसाले डाल दीजिए। छोटी चम्मच में के हिसाब से, मैं एक छोटी चम्मच के हिसाब से मसाले इसमें ऐड कर रही हूँ। धनिया, आ, हमारी हल्दी और ये मिर्च, कश्मीरी लाल मिर्च है, और ये मैंने जीरा पाउडर डाला है। बहुत अच्छे से सिम पर गैस रख दी है, मसाले जलने नहीं चाहिए। ये देखिए अब मैं सभी को अच्छे से प्याज जो डार्क ब्राउन हो गया था, अब इस स्टेज में मैंने एक टमाटर डाला है, रफली चॉप किया हुआ, बिल्कुल रफली चॉप किया हुआ टमाटर इस स्टेज पे डाल दिया है। टमाटर पानी छोड़ेगा और यहाँ पे फिर मैंने एक चम्मच अदरक लहसुन पेस्ट डाल दिया है। अब टमाटर के पानी से सभी चीज़ें भुनने स्टार्ट हो जाएंगी और थोड़ा सा पानी, मसाला अगर नीचे चिपकने लग जाए तो पानी डाल के अच्छे से भूनिए। अब भुनाई करनी है, बहुत अच्छे से भुनाई करने के बाद ये देखिए दो टमाटर की होल प्यूरी मैंने डाली है और ये प्यूरी मार्केट की नहीं बनी हुई है, मैंने खुद घर पे बना के इसमें प्यूरी ऐड की है। दो बड़े मीडियम साइज़ के टमाटर, ठीक है, आप डाल दीजिए, नमक डाल दीजिए और अच्छे से भुनाई करिए। ये मटर मैं डाल देती हूँ, मटर मैंने घर पे ही ये स्प्राउट्स बन चुके हैं मटर के। मटर को मैंने बॉयल करके डाला है। आपके पास मटर अगर कच्ची है तो आप थोड़ा देर पहले डाल दीजिए। मशरूम मैंने बिल्कुल हाफ साइज़ कट किया था, इस तरह से मशरूम मैंने ऐड कर दिए हैं। अब क्योंकि मैंने मशरूम नमक डाला है मसाले में और मशरूम नमक के कांटेक्ट में आकर पानी रिलीज़ करता है, तो देखिएगा आप चाहें तो बस ऐसे ओपन करके इसे भूनते रहिए, मसाले के साथ भूनते रहिए। ये देखिए इस स्टेज पर मशरूम आप मान के चलें 90% कुक हो चुका है और मटर मशरूम, कढ़ाई मटर मशरूम बन के रेडी हो गया है। देखिए क्योंकि मुझे खाना है चावल के साथ तो मैं इसको और भूनूंगी और भून के देखिए मशरूम का साइज़ कितना रिड्यूस हो गया है। ये देखिए अब क्योंकि कढ़ाई मटर मशरूम है तो इसमें कैप्सिकम और प्याज को लास्ट में इस स्टेज पर ऐड कर दीजिए। ये देखिए कितना खूबसूरत रंग आ रहा है, कितना टेस्टी लग रहा है, लग रहा है ना बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा। ये देखिए बहुत अच्छे से हम भून रहे हैं। मैंने अभी तक इसमें इसको ढका नहीं है, सिर्फ खुले में मैंने इसको भूना है। ये देखिए मशरूम अपना पानी रिलीज़ कर रहा है, उसी से पूरा मसाला और मशरूम खुद आपस में ये सब चीज़ें मशरूम के पानी से ही कुक हो रही हैं। ये देखिए बिल्कुल कुक होके रेडी हो गई है, अच्छे से कुक हो चुका है मशरूम और मटर। और यहाँ पे मैंने गरम मसाला ऐड कर दिया है। अब बस आप चाहें तो इसे स्किप कर सकते हैं, लेकिन गरम मसाला ये कढ़ाई मटर मशरूम गरम मसाला है, इसको कैसे बनाते हैं कमेंट करिएगा, मैं ज़रूर इसकी रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी। ये देखिए बनके रेडी हो गया है मटर मशरूम। थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी जिससे कि चावल के साथ अच्छे से इसको मैं आ, मतलब थोड़ी सी ग्रेवी रहे। बस आप मत डालिएगा अगर आपको इसको नॉर्मल पराठे या रोटी के साथ खाना है। ये देखिए बस थोड़ा सा बॉयल आने देंगे, सब चीज़ अच्छे से कुक हो गई है, सभी चीज़ें अच्छे से कुक होकर अब मैं सर्विंग प्लेट में अच्छे से निकालने के लिए पूरी तरह से ये मटर मशरूम रेडी है। ये देखिए बस गैस को बंद कर दूंगी, अब इसको सर्विंग बाउल में निकाल लूँगी। ये देखिए मटर मशरूम, कढ़ाई मटर मशरूम बनके बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में बनके रेडी हो चुका है। बस ये देखिए अब थोड़ी सी गार्निशिंग कर देते हैं, इसे सजा देते हैं। इसमें मैं हल्का सा धनिया डालूंगी। ये देखिए ये एक लीफ मैंने रख दी है धनिया की। ओ my God, ये देखिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि इसमें बेहतरीन रेसिपी आपको मैं शेयर करूंगी। Thank you.